वैनम 3 की कहानी की शुरुआत एक अनोखी जगह से होती है, जिसे क्लिंटार कहते हैं, यहाँ पर हमें क्लिंटार के भीतर मौजूद अंगिनत सिंबियोट्स नजर आते हैं, और उन सब के बीच में एक प्राचीन और शक्तिशाली अस्तित्व, नल, विराजमान है, नल, जो स पास के सिंबायोट्स ने उसे जकड कर रखा है, नल कहता है, मैं अंधेरे का भगवान हूँ, जिसने इस सिंबायोट्स प्रजाती का निर्मान किया है, बहुत साल पहले, मैं अपने अंधेरे के सामराज्य में राज़ कर रहा था, लेकिन अचानक एक दिन, रोशनी ने मेर सामराज्य पर धावा बोल दिया, और उसे मुझसे छीन लिया, लेकिन यहीं नहीं, आगे चलकर मेरे अपने रचे हुए सिंबायोट्स ने भी मुझे धोखा दिया, और इस क्लिंटार के भीतर कैद कर दिया, अब इस कैद से मुक्त होने के लिए नल को कॉडेक्स की जरूर कॉमिक्स में ये जैनोफेज किसी अन्य ग्रह के होते हैं, लेकिन वेनम 3 में दिखाया गया है कि इन्हें खुद नल ने ही सिंबायोट्स के निर्मान से पहले रचा था, यही कारण है कि इन सभी जैनोफेज का रंग भी काला है, जो उनके नल से जुड़े होने का प्रतीक ह इतने सालों बाद जबकि सिंबायोट्स ने नल का साथ छोड़ दिया था और उसे कैद कर दिया था, यह जैनोफेज अभी भी नल के प्रतिवफादार बने हुए हैं, नल अब उन्हें आदेश देता है कि वे पूरे ब्रहमान्ड में फैल जाएं और सभी ग्रहों पर जाकर कोडेक्स की खोज करें, जैसे ही जैनोफेज को कोडेक्स मिले, वे उसे नल के पास लेकर आएं, ताकि नल एक बार फिर से स्वतंत्र होकर अपने अंधेरे के सामराज्य को पुन स्थापित कर सके, नल कहता है, जैसे ही मुझे कोडेक्स मिलेगा, मैं इस कैद से आजाद हो जाऊंगा, उसके बाद मैं पूरे युनिवर्स को नश्ट कर दूँगा, और अपने अंधेरे के सामराज्य को फिर से स्थापित करूँगा, यह कहते ही नल अपने चारों और कई पोर्टल्स खोल देता है, और उन पोर्टल्स के जरिये सारे जैनोफेज को विभिन ग्रहो पर भेज देता है, ताकि वे कॉडेक्स की तलाश कर उसे नल के पास ला सकें, इसके बाद मूवी में हमें एडी ब्रॉक का द्रिश्य देखने को मिलता है, एडी एक बार में बैठा है, वही बार जहां वह स्पाइडर मैन, नोवे होम के अंत में था, यह वही सीन है, जहां कि एडी ब्रॉक अपने वेनम सिंबायोट के साथ अपने यूनिवर्स में लौटने लगता है, इसी समय पर डॉक्टर स्ट्रेंच का स्पेल कास्ट हो रहा होता है, जिससे एडी और वेनम अपने यूनिवर्स में वापस आ जाते हैं, लौटने के बाद भी, एडी और वेन से अपने कई हाथ निकालता है, और उसके लिए खुद एक ड्रिंक बनाकर उसे पेश करता है, लेकिन तभी बार अटेंडर की नजर एडी पर पड़ती है, और वह यह देखकर हैरान रह जाता है, कि एडी के शरीर से कई हाथ निकल रहे हैं, एडी इस पर ज्यादा ध्यान जिसमें खबर चल रही होती है, कि पैटरिक मुलिगन नामक एक डिटेक्टिव की मौथ हो गई है, पुलिस को संदेह है, कि इस हत्या के पीछे एडी ब्रॉक का हाथ है, और इसलिए वे उसे ढूंड रही है, एडी जैसे ही यह खबर सुनता है, कि पुलिस उसे पैटरिक बताता है कि वह अब New York जाने का फैसला कर चुका है, क्योंकि वहाँ उसका एक जजज से संपर्ख है, जिसके कई काले कारनामों के बारे में एडी को पता है, एडी सोचता है कि उस जजज से मदद लेकर वह खुद को बेगुनाह साबित कर सकता है, जैसे ही एडी यह टेंडर को अपने पेये का भुकतान करता है और बाहर निकलने लगता है, इसी दौरान वेनम अपना एक हाथ बाहर निकालता है और काउंटर पर पैसे रखतेता है, लेकिन जैसा कि वह पैसे रखता है, काउंटर पर वेनम के शरीर का एक छोटा सा टुकड़ा भी वही रह ये टुकड़ा बिलकुल वैसा ही है जैसा कि उसने MCU यूनिवर्स में छोड़ा था एडी ब्रॉक बार से बाहर निकलते ही अपने रास्ते पर आगे बढ़ने लगता है बाहर सडक पर चलते हुए वह अचानक कई कुत्तों के भॉंकने की आवाजें सुनता है इन आवाजों से आकरशित होकर एडी उसी दिशा में जाता है जहां से आवाजें आ रही होती है वहाँ पहुँचकर एडी और वेनम ये देखते हैं कि कुछ गुंडों ने कई मासूम कुत्तों को पिंजरों में कैद कर रखा है ऐसा लगता है कि वे इन बेजुबान कुत्तों को बेचने का इरादा रखते हैं ये देखकर एडी और वेनम तै करते हैं कि वे इन पिंजरों को खोल कर सभी कुत्तों को आजाद करेंगे लेकिन जैसे ही वे ऐसा करने की सोचते हैं वहां तीन गुंडे आ जाते हैं वही लोग जिन्होंने इन कुत्तों को कैद किया था एडी उनसे शांती पूर्व कहता है कि वे कुत्तों को छोड़ दें और यहां से बिना किसी जगड़े के चले जाएं तो वह उन्हें कुछ नहीं करेगा लेकिन वे गुंडे एडी की बात को अनसुना कर उस पर हमला कर देते हैं और गोलियां चलाने लगते हैं एडी के पास अब कोई विकल्प नहीं बचता और इसी के साथ वेनम बाहर आता है मूवी में पहली बार एडी वेनम का रूप धारन करता है वेनम बनते ही वह तुरंत सभी पिंजरों को तोड़ कर कुट्टों को आजाद करता है और फिर उन गुंडों से निपटने के लिए आगे बढ़ता है बिना किसी दया के वेनम उन गुंडों का सिर्ख खा जाता है उनके बुरे कर्मों का अंत कर देता है इसके बाद एडी वापस अपने इंसानी रूप में आ जाता है और उन सभी कुट्टों को सुरक्षित वहां से छोड़ देता है कुट्टों को बचाने के बाद वह फिर से अपने रास्ते पर आगे बढ़ने लगता है लेकिन तब ही हम नोटिस करते हैं कि एक जेनोफेज जो नल द्वारा भेजा गया है उसकी हरकतों को एक बिल्डिंग की छट से देख रहा है हालांकि एडी उस जेनोफेज की उपस्थिती से अंजान होता है और बिना रुके अपने सफर पर आगे बढ़ता रहता है वहीं दूसरी ओर हम देखते हैं कि कहीं दूर एक रहस्यमाई व्यक्ती बैठा है जो लगातार एडी ब्रॉक पर नजर रख रहा है जिस सड़क पर एडी चल रहा होता है उस पर लगे CCTV कैमरे उसकी हर गतिविधी को कैपचर कर रहे है इन्ही फुटेज के जरीए यह अंजान व्यक्ती एडी की हरकतों पर नजर बनाए हुए है इस दृष्य में उस व्यक्ती का चेहरा सपष्ट नहीं दिखाया जाता लेकिन वह धीरे से कहता है एडी ब्रॉक बाहर आ चुका है अब उसे पकड़ने का समय आ गया है इसके बाद वह जनरल रेक्स को फोन करता है और उसे एडी को गिरफतार करने का आदेश देता है इसी बातचीत से यह साफ हो जाता है कि यह व्यक्ति एडी और वेनम दोनों के बारे में पूरी जानकारी रखता है इसके तुरंथ बाद हम जनरल रेक्स को देखते हैं जैसे ही उसे सूचना मिलती है वह अपनी टीम के साथ उस बार में पहुंचता है जहां हाल ही में एडी और वेनम थे वह पहुंचकर वह बार्टेंडर से जानकारी लेता है बार्टेंडर उसे बताता है कि वह शखस जो अभी अभी बार में था उसके शरीर से कई हाथ निकल रहे थे और वह उन हाथों को काफी दूर तक बढ़ा कर किसी भी चीज को पकड़ सकता था ये सुनते ही जनरल रेक्स अपने साथियों से कहता है कि वह बार्टेंडर को बेहोश कर गाड़ी में ले चले ताकि उससे आगे पूछताच की जा सके उसकी टीम बार्टेंडर को बेहोश करके उसे अपनी गाड़ी में डाल देती है साथ ही जनरल रेक्स वेनम के शरीर का वह छोटा सा हिस्सा भी उठा लेता है जो काउंटर पर रह गया था इस हिस्से को देखकर उसे वेनम की असली ताकत का अंदाजा हो जाता है और वह इसे एक महत्वपूर्ण सबूत के रूप में रखता है इसके बाद सीन बदलता है और हम एक महिला से मिलते हैं जिसका नाम डौ पैन है डॉक्टर पैन एरिया 51 में रिसर्च का काम करती है और वह एक अत्यंत कुशल वैज्ञानिक के रूप में पहचानी जाती है ऐसा लगता है कि वह भी इस रहस्यमई मिशन का हिस्सा है और एडी और वेनम से जुड़ी सच्चाई को उजागर करने में अहम भूमिका निभाने वाली है दोस्तों जो लोग नहीं जानते उन्हें बता दूं कि एरिया 51 वास्तव में USA में एक रहस्यमई जगह है कहा जाता है कि यहाँ एलियंस और उनसे जुड़ी कई चीजों पर रिसर्च की जाती है इसी तरह का कुछ हमें इस मूवी में भी दिखाया गया है हम देखते हैं कि डौ पेन एरिया 51 में रिसर्च के काम के लिए पहुँचती है और वहाँ पता चलता है कि पृत्वी पर मौजूद सभी सिंबायोट्स को यहीं कैद करके रखा गया है कुछ समय बाद जनरल रेक्स डौ पेन से मिलने आता है और हम जानते हैं कि वह भी एरिया 51 के लिए काम करता है जनरल रेक्स वह छोटा टुकड़ा भी लाता है जो उसने बार से वेनम की बॉड़ी से उठा लिया था और वह इसे डौ पेन को रिसर्च के लिए दे देता है इसके बाद डौक्टर पेन जनरल रेक्स को लेकर एक विशेश रूम में जाती है जहां वे एक व्यक्ति को देखते हैं पैट्रिक मलगन जो जीवित है लेकिन एरिया 55 की कैद में है पेन और जनरल आपस में बात करते हुए बताते हैं कि जब उन्होंने उसे पाया था तब वह मृत था और उन्होंने उसे एक सिंबायोट के साथ बॉंड करवा दिया जिससे वह पुनह जीवित हो गया तब ही पैट्रिक मलगन अचानक खड़ा हो जाता है शीशे के पास आक जनरल रेक्स और डौ पैन को देखता है और गंभीर आवाज में कहता है तुम सब पर एक बड़ा खत्रा मंडरा रहा है इसी समय हमें एहसास होता है कि यह पैट्रिक मलगन नहीं बलकि उसके भीतर का सिंबायोट बोल रहा है यह सिंबायोट नल के बारे में उन्हें होना चाहता है इसी कारण वह कोडेक्स को पाना चाहता है जो उसकी कैद से मुक्ती की कुंजी है इसके बाद सीन बदलता है और हम एडी ब्रॉक को देखते हैं जो वेनम सिंबायोट में ढलकर एक प्लेन से चिपका हुआ न्यू यॉर्क की ओर उड़ता हुआ आ रहा है ले कि वेनम किसी तरह जेनोफेज को चकमा देकर प्लेन से कूच जाता है और पैराशूट खोल कर एडी को सुरक्षित नीचे उतारता है नीचे पहुचकर एडी ब्रॉक वेनम से पूछता है आखिर वो क्रियेचर कौन था और हम पर हमला क्यों कर रहा था जवाब में वेनम ए सिंबायोट्स को एक गौड ने बनाया था जिसका नाम नल है लेकिन नल ने सिंबायोट्स के साथ साथ जेनोफेज को भी क्रियेट किया था यानि वही क्रियेचर जो उन पर हमला करने आया था कई साल पहले सारे सिंबायोट्स ने मिलकर नल को एक कैदी की तरह क्लिंट नाम फिर से जिन्दा कर सकता है। लेकिन जैसे ही एक सिंबायोट अपने होस्ट को पुनर जीवित करता है, उनके शरीर में एक खास उर्जा विक्सित होती है, जिसे ही कोडेक्स कहते हैं। और यही कोडेक्स नल को चाहिए ताकि वह खुद को क्लिंक नाम की जेल से आजाद कर सके। वेनम की बात सुनकर एडी थोडी राहत महसूस करते हुए कहता है, अच्छा है कि हमारे पास तो कोई कोडेक्स नहीं है, क्योंकि मैं तो कभी मरा ही नहीं हूँ। यह सुनते ही वेनम कंभीरता से एडी को देखता है और कहता है, लेकिन तुम एक बार मर चुके हो। इसके बाद, एक फ्लैशबैक में हमें वेनम एक मूवी का एक सीन दिखाया जाता है, जिसमें एडी ब्रॉक की मौथ हो जाती है। उसी वक्त, वेनम सिंबायोट उसे फिर से जीवित करता है। इसी वज़े से अब एडी और वेनम की बाडी में कोडेक्स मौझूद है, जो नल के लिए बेहत महत्वपूर्ण है। यहाँ पर वेनम एडी को समझाता है कि जेनोफेज तभी कोडेक्स को देख सकता है, जब वह एडी ब्रॉक को पूरी तरह से वेनम में बदल देता है। जैसे ही AD पूरी तरह Venom में तबदील होता है, उसके गले में स्थित कोडेक्स तेजी से चमकने लगता है, जिससे जेनोफेज को कोडेक्स का सिगनल मिलने लगता है. इस कारण से जेनोफेज, चाहे जितनी भी दूर हो, कोडेक्स को ट्रैक करके वहाँ पहुँच जाता है. Venom इसलिए AD से कहता है कि जब तक जेनोफेज का खत्रा बना हुआ है, वह AD को पूरी तरह से ट्रांसफॉर्म नहीं करेगा. अगर ऐसा हुआ, तो जेनोफेज उन्हें ढूंड निकालेगी और AD और Venom दोनों को मार कर कोडेक्स लेकर नल को सौप देगी. ऐसा होने पर AD और Ven Venom की मौत तो तै है और साथ ही नल भी आजाद हो जाएगा. इसके बाद AD और Venom आगे बढ़ते हैं और थोड़ी दूर चलने पर उन्हें एक खोड़ा दिखाई देता है. दोनों यह निरने लेते हैं कि Venom घोडे के साथ बांड करेगा ताकि AD को जल्द से जल्द वहां से ब बांड हो जाता है. लेकिन इसी बीच जनोफेज Venom को ट्रैक कर लेती है और तेजी से उनके पास पहुँच जाती है. जनोफेज के वहां आते ही जनरल रेक्स की टीम उसे देखकर घबरा जाती है और उस पर गोलियां बरसाने लगती है. इस मौके का फाइदा उठाते उसकी मुलाकात एक आदमी से होती है जिसका नाम मार्टिन है. मार्टिन अपनी फैमिली के साथ वहां मौजूद है जिसमें उसकी पतनी और दो बच्चे भी शामिल है. यहां मार्टिन एडी का स्वागत करते हुए उसे अपने साथ भोजन कराता है. बातचीत के दौरान मा वास्तव में एरिया 51 के पास जा रहा है क्योंकि उसने सुना है कि वहां एलियंस मौजूद है और उसका हमेशा से सपना रहा है कि वह एलियंस को देख सके. इसलिए वह अपनी फैमिली के साथ एलियंस देखने के लिए वहां जा रहा है. मार्टिन की मासुम और उत्साही ब फैमिली को लेकर एरिया 51 के लिए निकल जाता है। नियू यॉर्क पहुंचने के बाद A.D. अपने कपड़े बदलता है और छुपने के लिए एक कैसिनों में जाता है। उसी कैसिनों में उसकी मुलाकात मिसेज़ चेंसे होती है, जो उसे देख कर बेहत खुश हो जाती है और उसे अपने घर ले जाती है। उसके जागते ही जनरल रेक्स उसके पास आता है और बिना वक्त गवाय एडी पर गोली चला देता है जिससे उसकी जान जाने का खत्रा हो जाता है लेकिन उसी लैब में मौझूद डॉक्टर पेन की असिस्टेंट डॉक्टर सिरी चुपके से वेनम के कंटेनर को खोल देती है वेनम सिंबायोट एडी की जान बचाने के लिए तुरंट उसकी बॉडी में प्रवेश कर जाता है वेनम से जुडते ही एडी फिर से जीवित हो जाता है और पूरी तरह से वेनम में ट्रांसफॉर्म हो जाता है Venom का transformation होते ही Genophage भी उसे track कर लेती है और सीधे lab में घुसकर वहां तबाही मचाने लगती है एक-एक करके वह General Rakes के आदमियों को मारना शुरू कर देती है यहाल देखकर Dr. C.D. फॉरण बाकी Symbiots के container भी खोल देती है ताकि सभी Symbiots मिलकर Venom की मदद कर सके और Genophage का मुकाबला कर सके जैसे ही सारे Symbiots बाहर आते हैं वे अपने आसपास के लोगों से बंद जाते हैं और मिलकर Genophage से लड़ने लगते हैं लेकिन Genophage इतनी ताकतवर होती है कि वह कुछ Symbiots को पकड़ कर उन्हीं निगल जाती है इस अफरात फ्री में Venom इस मौके का फाइदा उठाता है और AD की बॉड़ी में छुप जाता है ताकि Genophage उसे ट्रैक न कर पाए फिर अगले ही पल AD Brock Lab से बाहर निकल कर एक खुले मैदान में पहुँच जाता है बाहर आकर वह देखता है कि Martin और उसकी Family भी वहां पहुँची हुई है Genophage की वजह से उन्हें खत्रा हो सकता है इसलिए AD तेजी से उनके पास जाकर उन्हें सुरक्षित वहां से बाहर निकाल देता है दूसरी और बाकी Symbiots मिलकर Genophage को मात देने लगते है लेकिन तभी Genophage जोर से चिलाकर अपने साथियों को सिगनल भीचती है जिससे कई Bortles खुल जाते हैं और 4-5 और Genophage वहां आ जाते हैं ये देख AD Brock फिर से Venom में बदल जाता है और सारे Symbiots के साथ मिलकर सभी Genophage से मुकाबला करने लगता है लेकिन Genophage की संख्या अधिक होने के कारण Symbiots कमजोर पढ़ने लगते हैं और AD Brock और Venom भी गंभीर रूप से घायल हो जाते हैं इस कठिन परिस्थिती में Venom AD को कुछ दूर ले जाता है और उससे कहता है कि अब सभी Genophage को हराने का केवल एक ही तरीका है उन्हें एक साथ मिलकर पूरी शक्ती से इन Genophage का सामना करना होगा इसके बाद हम देखते हैं कि AD Brock एक बार फिर से Venom में बदल जाता है और सभी Genophage की ओर बढ़ने लगता है यह देखकर Genophage भी उसे घेर लेते हैं लेकिन Venom अपनी शक्ती का प्रदर्शन करते हुए कई Tentacles बाहर निकालता है और सभी Genophage को अपने में समिटने की कोशिश करता है जैसे ही Venom उन्हें अपने अंदर मिलाता है वह पास के एक स्थान पर जाता है जहां एक बेहत शक्तिशाली एसिड रखा होता है यह एसिड इतना खतरनाक है कि यह किसी भी चीज को नश्ट कर सकता है Venom का यह प्लान है कि वह इन सभी Genophage को इसी एसिड से खत्म कर दे इसलिए जैसे ही वह उन सभ को लेकर एसिड के पास पहुँचता है ठीक पहले वह A.D. Brock को अपनी बॉडी से निकाल कर दूर फैंक देता है ताकि A.D. की जान बच सके फिर Venom Genophage को एसिड के नीचे ले जाकर डाल देता है उस खतरनाक एसिड के प्रभाव से Genophage धीरे-धीरे समाप्त होने लगते हैं लेकिन इसके साथ ही Venom भी मारा जाता है इस तरह अपने अंद के साथ Venom सभी Genophage को भी खत्म कर देता है लेकिन इस लड़ाई के परिनामस्वरूप A.D. Brock भी गंभीर चोटों के कारण बेहोश हो जाता है इस बीच हम देखते हैं कि Dr. Penn एक कंटिनर से एक सिंबायोट निकालती है और वह सिंबायोट और कोई नहीं बलकि सकन सिंबायोट होती है डॉक्टर Penn सकन सिंबायोट से बंद जाती है और अपने असिस्टेंट के साथ वहां से निकल जाती है जब A.D. Brock की आँखें खुलती हैं तो वह पाता है कि वह एक हॉस्पिटल में है वहां US Military का एक सीनियर ओफिसर उससे मिलने आता है वह A.D. को धन्यवाद देते हुए बताता है कि A.D. ने जेनोफेस नामक उन सभी विदेशी जीवों से मानवता की रक्षा की है A.D. और उसके वेनम सिंबायोट की वजह से एक बहुत बड़ी अन्होनी से बचा गया है इसी कारण वह A.D. को सभी आरोपों से मुक्त कर देता है और कहता है कि अब A.D. ब्रॉक अपनी जिंदगी को आराम से जी सकता है अब अगली द्रिश्य में हम देखते हैं कि A.D. ब्रॉक अपनी जिंदगी को सामान्य तरीके से जीने लगता है लेकिन AD को अपने Venom Simbiote की बहुत याद आती है और वह अक्सर उसकी यादों में खो जाता है इसके साथ ही यह फिल्म खत्म हो जाती है फिल्म के अंध के बाद हमें दो पोस्ट क्रिडिट दिरिश्य दिखाई देते हैं पहले दिरिश्य में हम नल को देखते हैं और इस बार हमें उसका पूरा चेहरा दिखाया जाता है नल कहता है अब मैं पूरे यूनिवर्स को नश्ट कर दूँगा इस सीन से हमें यह पता चलता है कि God of Simmers नल को आगे भी फिल्मों में शामिल किया जाएगा दूसरे सीन में वही बार्टेंडर दिखाई देता है जिसे जनरल रेक्स ने पकड़ कर एरिया 51 में लाया था हम देखते हैं कि बार्टेंडर एरिया 51 के बाहर खड़ा है जहां वह देखता है कि चारों और का माहौल बरबाद हो चुका है वह असमंजस में है कि आखिरकार यहां क्या हुआ है इसी बीच हमें थोड़ी दूरी पर वेनम सिंबायोट के शरीर का वही टुकड़ा भी दिखाई देता है जिसे जनरल रेक्स ने बार से पकड़ा था लेकिन इस सीन का भी अंत यही होता है यह द्रिश्य हमें यह बताता है कि स्पाइडर मैन यूनिवर्स में वेनम अभी भी जीवित है क्योंकि वेनम के शरीर का जो छोटा सा टुकड़ा बचा है वह भविश्य में यही का वेनम बनेगा लेकिन असल में आगे क्या होगा यह तो समय ही बताएगा तो दोस्तों यह थी वीडियो वेनम दे लास डांस फिल्म की कहानी मुझे बताएँ आपको यह वीडियो कैसी लगी और अगर आपको यह पसंद आई हो तो इसे लाइक करें और चैनल को भी प्लीज सब्सक्राइब करके मेरा होसला बढ़ाए ताकि मैं इसी तरह की वीडियो आपके लिए हमेशा लाता रहूं थैंक यू फ्रेंज फर वाचिंग दिस वीडियो